हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। आज हम worksheet जो है करने जा रहे हैं worksheet number G S three. और ये जो gs 3 worksheet है ना आपकी, ये generic है। कहने का मतलब ये है कि जो को करिकुलर एक्टिविटीज़ होती हैं जो आपके सब्जेक्ट के अलावा, उससे रिलेटेड रहने वाली है। और आज की जो worksheet है उसका जो टॉपिक रहेगा वो yoga रहने वाला है। ठीक है, ये 31 जुलाई की worksheet रहेगी। फटाफट हम इसको कर लेते हैं। ठीक है, आंसर के साथ मैंने लिखा हुआ है ताकि आपको किसी प्रकार की प्रॉब्लम ना हो। ठीक है, लेकिन आपको समझना भी बहुत ज़रूरी है। तो देखिए, पहला बोला गया है क्वेश्चन नंबर 1, और कॉपी पर कैसे नोट करना है मैं ये भी आपको बता देता हूँ। देखिए, सबसे पहले आप ऊपर का तो मेंशन करेंगे ही करेंगे, है ना डियर स्टूडेंट्स। उसके बाद जो है आप यहाँ टॉपिक लिखना, ठीक है, जितना क्रिएटिव लिखोगे ना उतना बेनिफिट रहेगा, बाद में इसके फ़ायदे मिलते हैं। और worksheet पूरी साफ़ सुथरी करनी है, और ये जीएस वाली है तो आप इसके लिए अलग कॉपी बना सकते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 1 आपको पहले नोट करना है, और जब आप क्वेश्चन नंबर नोट करेंगे तो आप पहले ही क्वेश्चन नोट करेंगे। और इस क्वेश्चन में बोला गया है कि yoga जो है ना हमारे लिए किस प्रकार से इम्पोर्टेंट है, उसको आपको क्या है नीचे जो है आपको हिंट दे रखी है, उस हिंट की आपको हेल्प लेके ना उसको फिल करना है। ठीक है, देखो आप ये सारे के सारे यहाँ नीचे ऑप्शन दे रखे हैं ना आपको, आप देखो यहाँ पर सारे लिखे हुए हैं, है ना। तो ये आपको सारे के सारे जो हैं इसमें यहाँ पर आपको फिल करने हैं। ठीक है, तो ये मैंने आपको अच्छे से नीचे का भी दिखा दिया। आप फटाफट देख लेते हैं आंसर क्या-क्या हैं और अच्छे से समझ लेते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, अभी मैंने आपको एक खाली शीट भी दिखा दी थी जिसमें आंसर नहीं थे, अभी इसमें आंसर भी है ना। तो देखिए अब yoga की इम्पोर्टेंस क्या है। अब आप कॉपी पर कैसे नोट करेंगे, आप चाहे तो ऐसे भी बना सकते हैं अगर आप में बहुत ज़्यादा क्रिएटिविटी है, नहीं तो आप क्या करो, नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3, नंबर 4, नंबर 5, नंबर 6, नंबर 7, ऐसे लाइन से लिख देंगे, 1 2 3 ऐसे करके। ठीक है, और अगर आप ऐसे सर्कल में करना चाहते हैं, ठीक है, ओवल शेप में करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। आप फटाफट समझ लो। देखो, इंक्रीज सेल्फ अवेयरनेस, yoga का पहला बेनिफिट ये है कि इससे हमारे को सेल्फ अवेयरनेस पता लगता है, हमारे अपनी बॉडी के बारे में पता लगता है, हम कहाँ हैं, कौन हैं, कैसे हैं, ये पता लगता है। रिड्यूस स्ट्रेस, मतलब जो टेंशन होती है ना वो हमारी कम कर देता है yoga. और जो इम्प्रूव करता है फ्लेक्सिबिलिटी को, मतलब फ्लेक्सिबिलिटी मतलब लचक। ठीक है, जैसे अगर आप yoga कर रहे हो, अब जैसे एक मोटा कोई व्यक्ति है तो उसको झुकने में, आगे चलने में दिक्कत हो रही है, तो लेकिन अगर वो वही व्यक्ति yoga करता है तो उसके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ जाती है, लचक बढ़ जाती है, वो हर काम फुर्ती से कर पाएगा।
उसके बाद टोन द मसल्स, मतलब जो मसल्स है ना उसमें एक रिदम आ जाता है, ठीक है, जिससे हम उस, हम अच्छी पर्सनैलिटी भी हमारी दिखाई देती है। ऐसी बैलेंस बॉडी एंड माइंड, हमारा जो बॉडी है और जो माइंड है उसको बैलेंस कर देता है, ठीक है, क्योंकि फिर हमें काम करने में किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होती, ठीक है, सोचने में हमें ज़्यादा समय नहीं लगता, हम अच्छे से काम कर पाते हैं, हमारी जो इम्यूनिटी है उसको इम्प्रूव करता है, ठीक है। इम्यूनिटी है ना, मतलब जैसे बीमारी से लड़ने की ताकत को बोला जाता है, तो हमारी इम्यूनिटी को इम्प्रूव करता है, ठीक है। उसके बाद ये है इंक्रीज मेमोरी, हमारी जो मेमोरी, हमारी जो याददाश्त है ना, हमारी जो सोचने की जो क्षमता है उसको बढ़ा देता है। तो बच्चों ये पहला क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गया। अब हम बढ़ जाते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। सेकंड क्वेश्चन जो है वो बहुत ही ईजी है। यहाँ बोला गया है आपको think and write what is the best time to do yoga, मतलब आप बताओ कि कौन सा जो है ना टाइम होता है yoga करने के लिए बेस्ट। और इसने बोला है fill in the blanks to complete the words, और ये जो नीचे वर्ड दे रखे हैं इसको आपको कंप्लीट करना है, ठीक है। अच्छा मैं आपको ये बता दूं कि ये जो है ना यहाँ पर लिखा है ना बेस्ट टाइम क्या है, तो आप इसको कैसे करेंगे, पहले क्वेश्चन नंबर दो नोट करेंगे यहाँ तक, उसके बाद इसका आंसर आप लिखेंगे मॉर्निंग या इवनिंग। मैंने इसलिए नहीं लिखा क्योंकि हो सकता है किसी बच्चे को मॉर्निंग अच्छा लगता है इवनिंग, लेकिन बेस्ट टाइम पूछा तो आप बच्चों मॉर्निंग ही लिखना। तो यहाँ से यहाँ तक जब आप क्वेश्चन लिख लोगे, ठीक है, उसके बाद आंसर लिख देना मॉर्निंग, ठीक है। उसके बाद फिर ये लिखना fill in the blanks to complete the words, ठीक है। तो यहाँ पर बोला गया है ये क्या है, मॉर्निंग, तो आपको ओ और आई और एन और जी, देखो ओ आई और जी भर देना है, यहाँ पे इवनिंग भर देना है, और यहाँ पर जो है आप लिखेंगे एम टी, यहाँ पे इसमें ई भरेंगे, ये छूट गया था तो मैं यहाँ पर अभी भर देता हूँ, E M P T Y, M T, M T मतलब खाली, ठीक है, स्टमक। तो देखो yoga जो है खाली पेट कर रहे हैं, ठीक है, और हमारा इससे पेट भी और अच्छा हो जाएगा, ठीक है। तो ये देखो, ठीक है, इम्यूनिटी पावर बढ़ती है। अभी हमने देखा ना कितने सारे बेनिफिट्स हैं। तो समझ में आ गया बच्चों इसमें क्या भरना है, यहाँ पे ई भरना है और यहाँ पर वाई भरना है। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन है, थर्ड क्वेश्चन बोल रहा है देखो yoga ना, yoga जो है उसके बहुत सारे टाइप होते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर पहला बता रखा है ट्री पोज, इसको बोलते हैं वृक्ष आसन, ठीक है। तो yoga में आसन है, ये पोज के बारे में हम देख रहे हैं। तो इसने बोला कि इसकी खास बात क्या है, तो आपको यहाँ से भरना है। तो आप फटाफट देखो, पहला इसका स्टेप क्या है, स्टैंड स्ट्रेट, मतलब आपको सीधे पहले खड़े हो जाना है। उसके बाद बोला गया है place your right heel on left thigh, आपको जो है ना अपनी जो लेफ्ट थाई है वो आपको ऐसे रख लेनी है ऊपर, इस तरीके से। उसके बाद बोला गया stretch your arms up and join hands. और आपको फिर पता क्या करना है, जब आपने एक तो थाई ऐसे कर ली, उसके ये जो आपके हाथ है ना, इसको आपको सीधे ऊपर की तरफ कर लेने हैं, ठीक है। उसके बाद फिर इसको ज्वाइन कर लेना है, समझ में आ रही है आपको। उसके बाद यहाँ बोला गया hold for a few breath. अब आपको यहाँ पर जो आपकी जो सांस है ना, उसको थोड़े टाइम के लिए रोकनी है, ब्रीथ, ठीक है, सांस को रोकना है, ठीक है, समझ में आ रहा है बच्चों। उसके बाद नेक्स्ट बोला गया है आपसे कि फिर इसके बाद बोला है स्विच साइड्स। तो इसके बाद इस तरीके से अपने आप को स्विच कर लो उस स्थिति में, फिर इसके बाद फिर ऐसे आप करते चले जाओ। उसके बाद नेक्स्ट क्या है, दूसरा हमें पोज दे रखा है यहाँ पर बटरफ्लाई, ठीक है। बटरफ्लाई पता ना आपको, तितली, ठीक है, तितली आसन। तो ये इसमें क्या होता है, पहले आप स्ट्रेट जो है बैठ जाओ, जैसे ये बच्चा प्यारा सा, ठीक है, ये बच्ची प्यारी सी बैठ गई है ना, इस तरीके से। उसके बाद जो है पुट your feet together, अपने ये जो पैर ना आप एक साथ कर लो और knees out to the sides, ये देखो कैसे बाहर की तरफ निकले हुए हैं, ऐसे कर लो। उसके बाद बोला गया hold the feet with your hand, अपने इन पैरों को हाथों से पकड़ लो। उसके बाद बोला है अब flap the knees like a butterfly, उसके बटरफ्लाई की तरह ऐसे ऐसे फ्लैप फ्लैप करना है, फ्लैप फ्लैप करना है अपने इस, इसको घुटनों को, ठीक है, लातों को, समझ में आ गई। चलो उसके बाद अब थर्ड क्वेश्चन बोला गया। आप सोचेंगे थर्ड क्वेश्चन के आंसर नहीं लिखे, ये देखो इसमें बताता हूँ करा क्या, मैंने करा हुआ सब कुछ करा हुआ, आप टेंशन मत लो, ठीक है। और देखो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना, ठीक है, इतना तो बनता ही है, ठीक है। और आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल है, ठीक है, मोटिवेट करेगा मुझे। चलो आगे देखते हैं। उसके बाद इसने बोला है कि अब आपको कह रहा है आप कोई तीन yoga के पोज जो है ना और पता लगाओ, उनके नेम जो है नीचे लिखो, ठीक है, और term try them and send your picture, उसके बाद पिक्चर बनाओ। तो देखो ये जो आंसर है तीन मैंने यहाँ पर लिख दिए हैं, ठीक है, ये तीन जो है मैंने आसन बता दिए हैं। अब यहाँ पर बोला ना पिक्चर, तो मैं आपको, आप बोल रहे हो कि सर आपने आंसर तो लिखे, आपके आंसर नहीं लिखे, मैं इस पिक्चर के लिए कह रहा था, ठीक है, क्योंकि बच्चे फटाफट क्वेश्चन फटाफट पहले पढ़ लेते हैं ना, इसलिए। अब इसके पिक्चर्स देखो, क्योंकि यहाँ बोला गया कि पिक्चर भी जो है सेंड करनी है टीचर को, सुन रहे हो मेरी बात। अब इसकी पिक्चर देखो, भुजंगासन, ठीक है, नटराज आसन और पद्मासन। आपको और कोई आसन की अगर आप देखना चाहें और आसन की भी आप देख सकते हैं, जो भी आपको मिल जाए, ठीक है, आप बना लें। अब देखो फटाफट इसकी, देखो आपके लिए स्पेशली पूरा हर एक, एक चीज़ का अरेंजमेंट करते हैं ताकि आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो। तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अगर आप चैनल पर न्यू है तो, इतना तो बनता ही है, ठीक है। और बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि और वीडियोस मिल जाए। मैं केवल सिक्स क्लास की ही वीडियो बना रहा हूँ और आप प्लेलिस्ट में जाके सारी वीडियो देख सकते हैं, ठीक है, पूरे पूरे वीक की वीडियोस आपको मिल जाएंगी और बहुत अच्छे से समझाने की पूरी कोशिश की गई है। बाकी अगर आपको कमी लगती है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपनी एडवाइस दें, ठीक है, ताकि मुझे पता लगे हाँ भाई क्या चीज़ की कमी है, ताकि बच्चों को किसी प्रकार की कोई कमी ना छूट पाए, ठीक है। तो देखो ये पद्मासन yoga है, आप चाहे तो पिक्चर बना सकते हैं, अगर आपको पूरी पिक्चर नहीं बनानी होती है तो ऐसे कर ला करो जैसे मैं आपको अभी बना के दिखा रहा था ना, ठीक है, इस तरीके से आप ऐ-, ऐ-, ऐसे भी बना सकते हैं, ठीक है, थोड़ा और अच्छे से बनाना। नटराज आसन देख सकते हैं आप, इसलिए मैंने पिक्चर लगा दी कि बच्चे पिक्चर देख के बना लें, ठीक है। और भुजंगासन yoga, तो इस तरीके से बच्चों तीनों आपने देख ली।
तो पूरी worksheet मैंने समझा दी है, मुझे पूरी उम्मीद है आपको क्लियर हो गया होगा। और ठीक है, फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching बच्चों, आपका बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। आपसे फिर मिलेंगे, अपना पूरा पूरा ध्यान रखना। बाय।